BSF में खराब खाने को लेकर चर्चा में रहे बर्खास्त जवान तेज बहादू ने आज रिवारी में प्रेस वारता कर जेजेपी से किनारा कर लिया और कहा कि गठ जोड की यह सरकार छे महीने से जादा नहीं चल पाएगी नहीं तेज बहादू ने कहा कि दोश्यंत चुटाला ने बीजेपी से गठ बंदन करके परदेश की जनता के साथ विश्वाशकात किया है बहुत बड़ा दोखा किया मैं तो यह कहूँगा कि हर्याना की जनता के साथ उन्होंने गठ दारी किया जिस परकार से उन्होंने बगर बुलाए बीजेपी को समर्थन दिया जो कि जनता ने बीजेपी को नकार दिया था उसके बावजूद जब निर्दलिये कंडिडेट उनके पास जा चुके थे उसके बाद दुश्यन चोटला खुद जाके और उनको समर्थन देते हैं तो यह पूरे हरियाना परदेस के साथ एक दोखा है मैं भी जेजेपी पार्टी का एक कंडिडेट था लेकिन मैं आज से ही जेजेपी पार्टी से अस्थि USA देता हूँ मेरे जितने भी समर्थक है मैं उनसे अनुरोद करता हूँ की पूरे हरियाना के अंदर जेजेपी पार्टी का विरोध करें क्योंकि हमारी लड़ाई जो विचारों की लड़ाई है और हम इससे सहमत नहीं है की वो दूसरे देविलाल की छवी के रूप में और हरियाना के जो बहुत से निर्दारित करेंगे लेकिन उन्होंने जंता के साथ धोखा किया जिससे मैं खुद आहात हूं और जितने समर तक लेकिन मुझे बीच में भी कुछ अंदेश सा हुआ था कि जेजेपी पार्टी कहीं न कहीं बीजेपी की बी टीम है जो की करनाल में उन्होंने मेरे साथ इस चीज में साबित किया करनाल के खुद भी जेजेपी के कारिये करता हूंने मेरे खिलाब बोट डलवाई जो उसके कुछ एक आयुडियो वगेरा इस तरह के लोगों ने जो हमारे एजेंट थे इन्होंने मेरे को कहीं पर भी कोई एजेंट तक भी नहीं दिया जब मैं जहांसी जेल में चार दिन बंद रहा जेजेपी पार्टी के किसी भी पदा अदिकारी ने ये जानने की कोशिश नहीं कि हमारा कंडिडेट कहां जेल में बंद है तो इन तमाम चीज़ों को देखते हुए अब किलियर हो गया कि जो जेजेपी पार्टी है ये एक बीजेपी की बी टीम है और ये हरियाना के साथ सल हुआ है दोखा हुआ है इसका जबाब हम पूरे प्रदेश के युवाओं को लेकर इसका जबाब देंगे हमके खिलाफ आ जलाए जा रहे हैं और ये आंदोलन बहुत उगर होगा आने वाले समय के अंदर हरियाना के अंदर से जेजेपी पार्टी कभी भी अपनी एक सीट भी नहीं जीत सकती जो उन्होंने दोखा किया जंता के साथ आपके कैस्ट है प्रमेस हमारा यह हम के खिलाफ आंदोलन करें इस तरह हैंगे किस तरह हैंगे जिस तरके से हमारे से विरोध होगा हम उसका विरोध करें और आने वाले समय के अंदर हर्याना के अंदर जेजेपी कखाता भी निखोने लेगे अबुद्धेश के सादरा नो हमारी इस चाफसर्णत्स के निए और आपको ये मैं यह मन यह कुर्फंग और उस सब्सक्राइब करें और कुछ 상शान के नेता थे मजदूर गरीब नेटा थे उन्होंने उसका नाम लेके आज हाँ सुबह ही मेरी जाट खापों से कुछ विचार हुआ है उन्होंने काया कि जल्दी हम इसका फैंसला लेंगे और खाप पंचेयगे तकरीबने सरो जो खापे हैं सभी एक जूट होके इसका निरने लेगी क्योंकि आपने देखा होगा कि जाट खापों निरना लिया था बी कि अब एक अपते के अंदर अंदर हम इसकी पूरी तैयारी करेंगे और इनका पूरा विरोध करेंगे और जहां तक है कि सरकार ज्यादा ज्यादा अच्छे मेने ज्यादा टिकने वाली नहीं है